जै मातादी, मा दुर्गा, तेरी सदा ही जै हो नवरात्रों में पहन लेना, अपने गले में इस पेड़ की जड़ को भाग गया आपका साथवें आसमान पर होगा, जहां भी जाओगे, दौलत पीछे-पीछे आएगी. दोस्तों, हिंदु संस्कृती में कई तरह की पौरानिक मानेताओं को महत्व दिया गया है, कि कई ऐसे पेड़ पौधे होते हैं, जो की काफी शुभ माने गए हैं। इसका बहुत ही ज्यादा आध्यात्मिक महत्व होता है। दोस्तों अगर आपने देखा होगा, हम सब पीपल की पूजा क्यों करते हैं? हमें पीपल की पूजा क्यों करनी चाहिए? वट सावित्री जो वरत रखते हैं, जो माता बहने वह पीपल की पूजा क्यों करती है क्योंकि पेड़ पौधों में कुछ ऐसी अलोकिक चमतकारिक शक्तियां होती है जिसके दम पर कुछ समय में यानि की कम समय में आपको अच्छे परिणाम मिलते हैं तो आज मैं आप लोगों को नवरात्र के समय में ताबीज में भर करके पहन लेना इस पौधे की जड़ बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे इस वीडियो में बताऊंगा देखिए यह जो नवरात्र का समय होता है मा नौ दुरगा की कृपा प्राप्त करने का इनसे आशीरवात प्राप्त करने का सबसे अच्छा समय माना गया है जो व्यक्ति रिद्धि प्राप्त करना चाहते है सिद्धि प्राप्त करना चाहते है शुभ एवं लाभ को प्राप्त करना चाहते है धन धान्य की कामना हो धन धानने से सम्रिद्ध होना चाहते हैं आरोग्य की प्राप्ति करना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं आपके जीवन से दुरभाग्य दूर हो जाए कीर्थी की प्राप्ति हो, शांती की प्राप्ति हो आपको मान सम्मान की प्राप्ति हो तो आप एकदम सही वीडियो में आए हैं आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है आज मैं आप लोगों को नवरात्री के समय में धारण की जाने वाली पांच जड़ के बारे में बताऊंगा फाइव जड़ में से कोई भी एक जड़ अवश्य धारण करना जितने भी मैंने लाब इस वीडियो में बताए हैं वह सारे लाब आपको मिलेंगे पेड़ पौधों में बहुत ही ज्यादा चमतकारिक शक्तियां होती हैं आप माने या ना माने हमने जीवनकाल में कई बार और शधी का प्रयोग करके बहुत सारे साधकों की बीमारी को भी ठीक करा है और बहुत सारे पेड़ पौधों का प्रयोग करके कई लोगों की समस्या को जटिल से जटिल समस्या को हमने चुटकियों में समाप्त करवाया है तो जो पेड़ पौधे होते हैं कहीं न कहीं धार्मिक द्रिष्टी से ले चाहे आध्यात्मिक द्रिष्टी से ले लीजिए हमें फाइदा पहुंचाने का काम ही करते हैं अगर अभी तक वीडियो को लाइक करके जैमाता दी नहीं लिखा तो जल्दी से लेख दीजिए सर्व प्रथम तो आपको नवरात्री के नौ दिन इस पेड़ पौधे की जड़ को ले आना है अगर नवरात्री के छटे दिन इस वीडियो को देख रहे हैं तो नवरात्री के छटे दिन भी इस पेड़ पौधे की जड़ लाकर के आप जो है अपने घर में पूजन करके धारण कर सकते हैं लेकिन अगर नवरात्री के 9 दिन आप इनकी पूजा करके जड़ को धारण करते हैं तो फिर अति उत्तम है आपको वह हर सारी चीज प्राप्त होगी जो चीज आप प्राप्त करना चाहते हैं दोस्तों महंगे रत्न पहनने की बजाए अगर आप जो है इन पेड पौधों की जड़ को धारण करते हैं तो उससे अच्छा आपको परिणाम मिलेगा रिजल्ट मिलेगा कहीना कहीं रत्नों में मिलावट होती है कहीना कहीं रत्नों में त्रुटी होती है लोग आपको बेवकूफ बना सकते हैं लेकिन पेड पौधों से आपको कोई बेवकूफ नहीं बनाएगा इसकी जड़ से क्योंकि स्वयम आप इसे जो है अपने हाथों से उखाड करके लाएंगे और इसे आप धारण करेंगे तो मैं आप लोगों को नवरात्री के समय में लाए जाने वाले पेड़ पौधों की जड़ के बारे में बता रहा हूँ जिसे आप जो है लाकर के धारण कर सकते हैं दोस्तों सर्व प्रथम तो इन पेड़ पौधों की जड़ को लाने के बाद आपको क्या करना होता है इसकी देवी प्रतिमा की तरह नौ दिन तक पूजा करनी होती है जैसे माता नव दुरगा की पूजा करते हैं ठीक उसी प्रकार इन पेड़ पौधों की जड़ को लाकरके 9 दिन तक आपको पूजा करनी होती है और 10 दिन जो विजय दशमी होती है उस दिन चांदी के ताबीज में भर करके पहनना होता है अगर आपका सामर्थ है नहीं है कि चांदी का ताबीज जो है आप ले सके तो आप जो है बिना चांदी के ताबीज के भी पहन सकते हैं जो तांबे के ताबीज आते हैं उसमें आप जो है धारन करके जो है डाल करके धारन कर सकते हैं तो आईए इस वीडियो में जानते हैं कि कौन सी चीज को हमें नवरात्री के समय में कौन सी जड़ को लाकर के धारन करना चाहिए पहनना चाहिए पांच जड़ के बारे में बता रहा हूँ जानकारी बताने से पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दर्शकों से गुजारिश करना चाहूंगा वीडियो में बताई गई जानकारी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करें और हाँ दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राश्य भी डाल दीजिएगा अगर हमारे पास कोई उपाई होगा तो वह आकर हम आपके कमेंट में रिपलाई करके बता देंगे दोस्तों, आईए जानते हैं सर्व प्रथम तो आपको चमेली की जड़ लानी चाहिए चमेली की जड़ के बेनिफिट बताना चाहूँगा फाइदे बताना चाहूँगा चमेली की जड़ में दैविये शक्तियां समाहित रहती है आपने देखा होगा चमेली का जो तेल है, हनुमान जी महाराज को प्रिय होता है, इसमें हनुमान जी महाराज की दैविये शक्तियां रहती हैं, जो लोग माता लक्षमी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, जो लोग सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, मंत्रों को सिद्ध करना चाहते हैं, ज इसकी नौ दिन आपको पूजा करनी है। नौ दिन नहीं कर पाते हैं तो कम से कम एक दिन पूजा कर सकते हैं। इसकी पूजा करने के बाद इसे चांदी के ताबीज में धारण करना होता है। आपको दशेहरे के दिन इसे चांदी के ताबीज में धारण करना होता है, तो इससे दैविये शक्ती की प्राप्ती होती है, अलॉकिक शक्ती की प्राप्ती होती है। हनुमान जी महाराज की कृपा बरस्ती है, आप हमेशा निरोग रहते हैं। दूसरे क्रम में आता है लट जीरा नाम का पौधा। हमारी वीडियो में देख लीजिए। इस प्रकार का होता है लट जीरा पौधा। कई जगह इसे चिड़ चिड़ा के नाम से जानते हैं। कई लोग इसे अपामार्ग बोलते हैं। अब इसे अपामार्ग क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके जो बीज होते हैं, उल्टी तरफ होते हैं, ये सीधे नहीं रहते आप में से अधिकतर जितने भी लोग हैं, बीज देखे होंगे फल के वह सीधे तरफ होते हैं लेकिन ये उलटे होते हैं इसलिए इसे अपामार्ग कहते हैं अर्थात ये दुनिया से उल्टा चलता है अपामार्ग का संत महात्मा लोग सबसे ज्यादा प्रयोग करते हैं दोस्तों, अपामार्ग जो होता है इसके बीज की खीर बना करके खाने से तीस दिनों तक बिलकुल ही पेशाब पानी यहां तक की जो शौच क्रिया होती है वह बंद हो जाती है तो साधना करने वाले जो संत महात्मा रहते हैं हिमालग में अधिकतर हमने देखा है ऐसे लोग अपामार्ग के बीज की खीर बना करके खाते हैं लंबे समय फिर साधना करते हैं इन्हें खाने के बाद भूख है, प्यास है या फिर एक प्रकार की शौच क्रिया नहीं सताती तो इसे कब पहनना चाहिए, कैसे धारन करना चाहिए तो नवरात्री के समय में दसवी तिथि में आपको इसे धारन करना होता है इसके धारन करने के बाद यह शत्रुका नाश करता है और एक खास बात जो लोग जैसे वशिकरन प्राप्त करना चाहते हैं कि सभी लोग उन्हें देख करके सम्मोहित हो जाएं उनके चेहरे से नजर ना हटाएं उन्हीं की बात मानें तो ऐसे व्यक्ति जो है अपामार्ग की जड़ जरूर धारन करें इसकी जड़ धारन करने के बाद अध्यात्म उन्नती होती है बंद किस्मत के ताले खुलते हैं दोस्तों आप जहां भी जाएं लोग आपको देख करके आकरशित होंगे आपके वशिभूत हो जाएंगे तो यह अवश्य धारन करें इसे पहनने के बाद जो नवग्रह की पीड़ा होती है नवग्रह मेंसे किसी भी प्रकार के जुग्रह है आपको गलत परिणाम दे रहे हैं गलत फल दे रहे हैं और हमारे हिंदु धर्म में बर्गत को देव व्रिक्ष माना जाता है। देव व्रिक्ष क्यों कहा जाता है? क्योंकि वट सावित्री के दिन आपने जरूर देखा होगा। इनकी पूजा होती है, जो बर्गत है, ये देव व्रिक्ष कहे गए हैं। इनमें समस्त देवी देवताओं की शक्ती समाहित होती है, बसी हुई होती है। जो बर्गत व्रिक्ष है, इसमें पित्र का भी वास होता है। बर्गत का व्रिक्ष भगवान शंकर का स्वरूप कहा गया है। तो अगर बंद किस्मत के ताले खोलना चाहते हैं, अपनी अध्यात्म उन्नती करना चाहते हो, तो नवरात्रे में नौ दिन पूजा करने के बाद बर्गत की जटा अवश्य धारन करना. बर्गत की जटा धारन करने के बाद, आपको 20 से 25 चमत कारिक फायदे मिलते हैं, जो कि मैं वीडियो में आप लोगों को पिछले वाले वीडियो में बता चुका हूँ, वो वीडियो जाकर के आप देख सकते हैं दोस्तों. चौते नंबर पर आते हैं सफेद मदार की जड़. अब सफेद मदार की जड़ क्यों धारन करनी चाहिए? जो मदार है सफेद कलर की, ये भगवान गणेश जी का स्वरूप कही गई है. और मैं हर दिन वीडियो में बोलता हूँ, और आज भी बता रहा हूँ, जो 115 वर्ष कुरानी सफेद मदार की जड़ होती है. ये भगवान गणेश की सूंड की आकरती ले लेती है. आपने कई मंदिरों में देखा होगा, मदार के गणेश जी बनाय जाते हैं. मदार के जो गणेश जी हैं, इन्हें बहुत ही ज्यादा चमतकारी कहा गया है. ये ततकाल अपना दिन तक पूजा कर देना, इसके बाद दस्वीन तिथी को धारन कर सकते हैं, पहन सकते हैं, इसमें आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा, जो मदार है. ये भगवान गणेश जी का स्वरूप कहा गया है. और मदार धारन करने के बाद नव ग्रह की जो पीड़ा होती है समाप्थ हो जाती है. खास कर जो बुद्ध ग्रह आपको गलत परिणाम दे रहे हैं, तो गलत परिणाम देना बंद कर देते हैं. दोस्तों, अंतिम में आते हैं. अपराजिता. अपराजिता क्यों धारन करना चाहिए? जो अपराजिता है, इसके पुष्प माता लक्षमी क अत्यंत प्रिय है। अपराजिता के पुष्प माता लक्ष्मी को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। और अधिकतर लक्ष्मी पूजा में अगर आप माता लक्ष्मी को प्रसन करना चाहते हैं, चाहकर भी माता लक्ष्मी आपके द्वार पर नहीं आ रही है। परेशान हो चुके जिसके कारण आपकी जो दैनिक स्थिती है खराब हो चुकी है, तो अपराजिता नाम का जो पौधा है, इसकी जड़ धारण करें, इसे चांदी के तावीज में धारण करने के बाद, फिर लक्षमी की कृपा प्राप्त होनी शुरू हो जाती है, बंद किस्मत के ताले खुल माने या ना माने, वह अपनी जगह है जो लोग मानते हैं, देखिये टोने टोटके कि दुनिया में विश्वास होना जरूरी है, जो लोग मानते हैं उनके लिए भगवान है, जो लोग नहीं मानते तो पत्थर समझते हैं, यानि कि भगवान आपके सामने भी खड़े हो, त इतने भी मैं आप लोगों को तांत्रिक वस्तू बताया हूँ, पेड़ पौधों की जानकारी बताया हूँ, यह आस्था के उपर निर्भर करता है, आस्था है तभी यह आपको अच्छे परिणाम देंगे, आस्था नहीं है तो यह आपको कुछ भी परिणाम नहीं देंगे, तो अपने भाग्य परिवर्तन करने के लिए, अपनी किस्मत में परिवर्तन होते हुए देखने के लिए, अपनी आध्यात्म उन्नति करने के लिए, यह जड़ अवश्य धारन करें, सदा आपको सुरक्षा ये प्रदान करेगी, यह जड़ मित्र की भांती मदद करती है, आपका हमेशा साथ देती है। तो यह थी छोटी सी जानकारी। दोस्तों, अगर आप माता रानी को अपने घर पर बुलाना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में लिखें। माता रानी आपका स्वागत है हमारे घर में। धन्यवाद दोस्तों, जै माता दी।